kaju curry बनाने की बहुत ही ज़्यादा जो सीक्रेट वाली रेसिपी है, वो आपके साथ शेयर करूँगी। ढाबे रेस्टोरेंट की बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर kaju करी, जितनी भी पॉपुलर आपने आज तक खाई होगी, इससे ज़्यादा टेस्टी गारंटेड आपने कभी नहीं खाई होगी। तो इसे एक बार घर पे ज़रूर बना के देखिए, हर कोई आपका दीवाना हो जाएगा और आप मेरी रेसिपीज़ के दीवाने हो जाएंगे। तो एक बार ना इस kaju curry की रेसिपी को ना घर में ट्राई करना। एक कप मैंने लिया है काजू, बिल्कुल साबुत वाला हमने एक कप काजू लिया है। और ये जो काजू होते हैं ना, इनको हमें करना है रोस्ट। अब थोड़ा सा दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे और उसमें हम डालेंगे काजुओं को रोस्ट करने के लिए। वैसे अगर आप चाहें तो काजू को एयर फ्राई या अवन में बिना ऑयल के रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन हम करेंगे ऑयल में रोस्ट। चाहें तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए काजू जो है ना एकदम अच्छे से सुनहरे ब्राउन हो चुके हैं। इनको झारे की मदद से बाहर निकाल लेंगे। बिल्कुल अच्छे से रोस्ट करना, तभी टेस्ट अच्छा आएगा। अगर काजू अच्छे से रोस्ट नहीं होंगे तो सब्ज़ी का स्वाद अच्छा नहीं आएगा। बचे हुए ऑयल में तेज़पत्ता डाल के एक बड़ा चम्मच जीरे का डाला है, शाह जीरा, और साथ में डालेंगे दो प्याज बारीक कटे हुए। एकदम बारीक काट के प्याज डाल दीजिए, नहीं तो कद्दूकस करके प्याज को ऐड कर दीजिए। बड़े टुकड़े प्याज के नहीं होने चाहिए। ये देखिए प्याज को एक से दो मिनट ही पकाना है, इससे ज़्यादा पकाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये देखिए जो प्याज है ना वो पक रहे हैं, उसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च और दो चम्मच बारीक कटी हुई अदरक, साथ में दो बड़े वाले चम्मच गार्लिक, टू टेबलस्पून अदरक छोटी चम्मच डाली है मैंने और गार्लिक बड़ी चम्मच। टॉस कर लेंगे, अच्छे से मसालों को पकाना है। देखिए प्याज जो है ना बहुत ज़्यादा नहीं भूना है मैंने, लेकिन एक से दो मिनट। दो बारीक कटे हुए टमाटर, टमाटर को भी कद्दूकस करके डाल सकते हो या बारीक काट के। वैसे बड़े टुकड़े तो बिल्कुल नहीं होने चाहिए। प्याज और टमाटर दोनों चाहें तो जो ग्रेटर होता है ना उससे ग्रेट कर कर ऐड करिए। Cooked Tomato Paste आधा कप डाला है। Cooked Tomato Paste आप जानते हो मैं बना कर रख लेती हूँ, बहुत ही यूज़फुल होता है। इसकी रेसिपी ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। अगर ये रेडी ना हो तो टमाटरों को अलग से कद्दूकस करके पकाकर दो टमाटर डाल दीजिए। हंग कर्ड डाला है आधा कप मैंने इसके अंदर, आधा कप हंग कर्ड और साथ में काजू का paste one fourth cup, one fourth cup काजू का पेस्ट और आधा कप हंग कर्ड अच्छे से Cooked Tomato Paste में और मसालों में मिक्स कर लेंगे। काजू का पेस्ट जो होता है ना, उसे रात भर वन फोर्थ कप काजू को भिगो कर मॉर्निंग में मिक्सी में ना बर्फ़ डाल के मैंने पीस के पेस्ट बना लिया। बहुत ही आसान है तरीका, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। अगर रात भर नहीं भीगे हैं काजू तो मॉर्निंग में कुकर में एक सीटी ले लीजिए या फिर उबाल के काजूओं का पेस्ट बना लीजिए। ये मैंने चिली पेस्ट डाला है। चिली पेस्ट बनाना बहुत आसान है, एक बड़ा चम्मच अच्छा रंग आता है, रोगन आता है सब्ज़ी का। चिली पेस्ट के लिए जो कश्मीरी मिर्चें होती हैं उसे कुकर में उबाल लीजिए थोड़ा सा पानी डाल के, या फिर बॉईल करके नॉर्मली पेस्ट बना लीजिए। दो बड़े चम्मच ऑयल के डाले हैं, उसमें एक बड़ा चम्मच जीरे का डाला है और साथ में आधी चम्मच डाली है जावित्री। जावित्री का पाउडर बना के रख लिया। बड़ी इलायची का भी पाउडर आधी चम्मच डाल दिया। साथ में सिनेमन स्टिक दालचीनी का पाउडर आधी चम्मच डाल दिया है मैंने और ग्रीन कार्डमम छोटी इलायची का पाउडर भी आधी चम्मच डाल दिया है। पाउडर बना के रखने से बहुत आसानी होती है। केवल तवों पे, तवे पे आपको बड़े मसालों को रोस्ट करके, ठंडा करके पाउडर बना के रख लेना है, जिससे सब्ज़ी बनाना बहुत आसान हो जाए। लौंग का पाउडर चुटकी भर वन फोर्थ टीस्पून और एकदम तेज़ गर्म पानी डेढ़ कप और उसमें डालेंगे दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। ये हम मसाले का पानी बना रहे हैं जो कि ढाबे वाले बनाकर रख लेते हैं और एक चम्मच डाला कोरिएंडर पाउडर, सूखा धनिया का पाउडर। इस पानी से बनाएँगे ग्रेवी। जी हाँ, ये मसाला पानी जो होता है ना, ग्रेवी को भयंकर स्वाद टेस्ट देता है। ये भी इसमें ऐड कर दिया। गरम मसाला आधी चम्मच वो भी ऐड कर दिया और chaat masala आधी चम्मच। kitchen king masala की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ ऑलरेडी। एक चम्मच शुगर और एक चम्मच नमक भी डाल देंगे। ये मसाले का पानी ज़रूर बनाइए। मैं आपको हमेशा एक डिफरेंट ग्रेवी बनाना बताती हूँ। इस मसाले का जो टेस्ट आएगा वो ग्रेवी को अनलिमिटेड स्वाद देने वाला है। इसी तरीके से मसाले का पानी बना के चाहें तो फ्रिज में रख सकते हैं। किसी भी सब्ज़ी में इस मसाले के पानी को इस्तेमाल कीजिए, सब्ज़ी अनलिमिटेड स्वादिष्ट हो जाएगी। ये देखिए, जो मैंने मसाला बनाया था ग्रेवी, उसमें मैंने ये मसाले का पानी पूरा का पूरा डाल दिया है। अब बिल्कुल डिट्टो ढाबे जैसा टेस्ट आना तय है इस ग्रेवी में। अब इसमें वन फोर्थ कप खोया डाल दिया है मैंने। खोया मतलब मावा, अगर ये नहीं है तो मिल्क पाउडर से मावा बना के डाल सकते हैं।
ये देखिए ग्रेवी बिल्कुल तैयार है। इसमें एक कप गर्म पानी मैंने डाल दिया है। गर्म पानी डालने से जल्दी ग्रेवी बनती है, ऑयल जल्दी रिलीज़ होता है, मसालों का स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो बिल्कुल इसी तरीके से kaju curry की ग्रेवी को बनाइए। ये देखिए आप ज़िंदगी भर इस तरीके से ग्रेवी बना सकते हैं। स्वाद जो है आपको याद रहेगा। ढाबे से कंपेयर करके देखिए, सारे ढाबे रेस्टोरेंट इस kaju करी की सब्ज़ी के आगे फेल हैं। ये देखिए अच्छे से ऑयल रिलीज़ होने तक मैंने ढक के पकाया है। और बिल्कुल मेरे तरीके से अगर आप इस सब्ज़ी को बनाएंगे तो गारंटेड रिज़ल्ट्स बहुत अच्छे आएंगे। ये देखिए ऑयल पूरा रिलीज़ हो चुका है। चाहे तो पूरी सब्ज़ी घी में बना सकते हैं, लेकिन मूंगफली के तेल में भी स्वाद बहुत अच्छा आता है। ग्रेवी बहुत बढ़िया तरीके से बनके तैयार हो चुकी है। इस ग्रेवी को आप चाहें तो फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हैं एक महीने तक। जब मर्ज़ी ग्रेवी बाहर निकालिए, डिफ्रॉस्ट करिए, काजू ऐड करिए, काजू भी भून के रख सकते हैं और बना लीजिए। घर में अगर पार्टी है तो एडवांस में इस तरह की तैयारी करके रख लीजिए एक दिन पहले, जिससे कि जिस दिन पार्टी है आपको सिर्फ मिक्सिंग करनी है और सब्जियां तुरंत तैयार हो जाएंगी। सारे के सारे काजू रोस्ट करे हुए, भुने हुए मैंने डाल दिए। साथ में दो बड़े चम्मच किशमिश के भी ऐड कर दिए। ये ग्रेवी लाजवाब बनती है। बारीक कटी हुई चेरी मैंने डाल दी। जो गोल वाली चेरी आती है ना मार्केट में आसानी से मिल जाती है, ग्लेज्ड चेरी, जो कि मीठी ग्लेज्ड चेरीज़ होती हैं, उसको बारीक काट के ऐड कर दिया। इस सब्ज़ी का स्वाद शादियों की याद तो आपको दिलाएगा ही। ढाबे, रेस्टोरेंट, शादियों में अक्सर आपने ये वैरायटी देखी होगी kaju करी की। इस टेस्ट को कंपेयर करके देखना, ये सब्ज़ी बिल्कुल अवार्ड विनिंग सब्ज़ी है। साथ में क्रीम डाल दी है मैंने करीब दो बड़े चम्मच अमूल का फ्रेश क्रीम। घर का बना हुआ देसी क्रीम में स्वाद उतना अच्छा नहीं आएगा जितना बाज़ार की क्रीम में आता है। बारीक एकदम पाउडर करा हुआ कसूरी मेथी भी ऐड कर दिया। ये सब्ज़ी गारंटेड बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार ना ज़रूर बना के देख लेना, आप खुद कहोगे कि ढाबे, रेस्टोरेंट, शादी वाले हलवाई हर कोई फेल है इस रेसिपी के आगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, आपके लाइक करने से मेरा मोटिवेशन बढ़ता है। कमेंट करिए और कौन-कौन सी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं। चैनल को अगर अच्छा लगा हो तो ही सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन ऑन करिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोस को शेयर कीजिए। आपके लाइक करने से, कमेंट करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है। Thank you, bye bye.